Hello and good morning दोस्तों, मैं शिवम एक बार फिर से आपका अचीवर्स वेब के यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। हर एक दिन की भांति आज भी हम लोग काफ़ी ही महत्वपूर्ण वीडियो को डिस्कस करने जा रहे हैं और आज की वीडियो में हम लोग क्या करेंगे ये सब आपको पता ही होगा कि हम लोग रोज़ सुबह सुबह जो करते हैं वही आज भी करने जा रहे हैं। ओके, आई होप कि आप लोग प्रीमियर से जुड़ चुके होंगे और यदि जुड़ चुके हैं तो चलिए आप लोग जो भी प्रश्न मैं पूछूंगा उसका उत्तर कमेंट करके आपको देते जाना है। ओके, मैं बाद में उत्तर भी आप लोगों का चेक करूंगा कि आप लोग उत्तर दे रहे थे या नहीं। ठीक है, तो आप लोग प्लीज़ जुड़ जाइए हमारे साथ। ओके दोस्तों, तो आज 22 मार्च है और आज एक बहुत ही पॉपुलर सा डे है जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। कौन सा? विश्व जल दिवस। और अन्य सारी बातों को हम लोग अंदर डिस्कस करेंगे। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं बिना इधर उधर की कोई बातें किए हुए। दोस्तों, मुझे थोड़ी सी शिकायत है आप लोगों से, क्या मैं आपको पसंद नहीं हूँ? ना तो आप लोग कमेंट करते हो ना ही लाइक करते हो, तो प्लीज़ अपना रिस्पॉन्स तो दिया करो यार। तो प्लीज़ आप लोग कुछ भी करो लेकिन रिस्पॉन्स ज़रूर दिया करो। तो आइए हम आज की शुरुआत आपके लिए खास एक छोटी सी कविता से करते हैं, एक मोटिवेशनल कविता से करते हैं। ओके, देखते हैं वो कविता क्या है। आज का ज्ञान जिसे आप लोग कह सकते हैं कि सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं। ये जो मैं ये पैटर्न चेंज किया हूँ इसमें इसका मकसद मेरा सिर्फ यही नहीं है कि हंगामा खड़ा किया जाए। ओके, तो सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, सारी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए। ये जो पढ़ाई का आप लोग का पैटर्न चल रहा है ना, पीछे वाला रटा रटाया, वो थोड़ा सा चेंज कीजिए, इसीलिए ये हंगामा खड़ा किया जा रहा है हमारे तरफ से। ओके, फिर से सुनिए, सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, सारी कोशिश है ये सूरत बदलनी चाहिए। मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। तो प्लीज़ आप अपनी आग जलाए रखें। ओके, और प्लीज़ हमारी आग को भी जलाने में आप मदद करते रहें। ओके, ताकि हम लोग भी आपके लिए और उत्साहित होकर और बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर बहुत सारी बातें आप तक पहुंचा सकें। ओके दोस्तों, तो आइए आज का ज्ञान हो गया। अब हम लोग देखेंगे आज का एजेंडा कि आज हम लोग क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो आज के एजेंडा में एज यूजुअल इंटरनेशनल न्यूज होगा, नेशनल न्यूज होगा, स्टैटिक की न्यूज़ तो होगी ही, स्टैटिक की बातें होगी, स्पोर्ट्स से संबंधित न्यूज होगा, इंपॉर्टेंट डेज होगी, इंपॉर्टेंट स्कीम्स होगी, और खास बात आज का जो खास है अपने राष्ट्रपति को जानिए। राष्ट्रपति से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं बस पाँच मिनट में उसको हम लोग खल्लास करने वाले हैं। तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और यदि किसी और फ्रेंड को आपको ऐड करना है इसमें तो कर सकते हैं। ओके, जल्दी से उनको शेयर कर दिया कीजिए ताकि ये जो राष्ट्रपति की बातें हैं वो आप लोग आसानी से समझ पाएँ। ओके, अरे रुको भाइयों, रुक जाओ, अभी ताली मत बजाओ, लास्ट तक तो देखो क्या क्या हम करते हैं, तब आप लोग ताली बजाना। ओके, तो आइए आज के हेडलाइंस के साथ शुरू करते हैं, एक बार फिर से स्वागत करके। चलिए आज का इंटरनेशनल न्यूज पहला मैंने पहले भी बताया है, विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट, हाल ही में आइसलैंड में 900 वर्षों में पहली बार ज्वालामुखी का उद्भव हुआ, ये कैसे हो गया? चलिए नेक्स्ट, विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है। ओके नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ आईएसएसएफ विश्व कप के 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में भारत को पहला गोल्ड मेडल यशस्विनी देशवाल ने दिलाया है। ओके नेक्स्ट न्यूज, हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा पहले औपचारिक स्वदेशी भाषा और नॉलेज सिस्टम स्कूल का उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट, हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार सशस्त्र सेना के मामले में भारत चौथे नंबर पर है। ओके, मतलब हमारी जो सेना है चौथे नंबर पर है। नेक्स्ट, Catch the Rain अभियान जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया। नेक्स्ट, झारखंड राज्य सरकार ने सामर अभियान शुरू किया है। ओके, समर अभियान। अब आइए अपने राष्ट्रपति को जानते हैं, जल्दी से दबाकर शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को ऐड कीजिए। ओके, तो राष्ट्रपति से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं मैं आपसे पहले भी बता चुका हूं, एक क्लास क्या पांच मिनट में उसका हम लोग सफाया कर देंगे। ओके, धुआं धुआं कर देंगे। चलिए, सबसे पहला है आर्टिकल बावन। कौन सा आर्टिकल बावन? इसमें क्या है? इसमें है कि भारत में एक राष्ट्रपति होगा। ये कहाँ लिखा हुआ है? आर्टिकल बावन में। चलिए जस्ट अगले आर्टिकल की ओर आते हैं। आर्टिकल तिरपन, ये क्या है बताइए, कमेंट करते चलिए आप लोग, मैं बाद में सारे कमेंट्स को देखूंगा। जी हाँ, अनुच्छेद तिरपन है कि संघ की कार्यपालिका की शक्ति जो है वो राष्ट्रपति में निहित होगी। आइए अगले अनुच्छेद को देखते हैं। अनुच्छेद चौवन क्या है? तो अनुच्छेद है चौवन कि राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल, मतलब राष्ट्रपति साहब को जिताने के लिए कौन-कौन वोट करेंगे। और ये आपको पता होगा कि निर्वाचक मंडल में कौन-कौन होते हैं, जितने भी संसद के चुने हुए सदस्य होते हैं, ठीक है, मतलब कि लोकसभा राज्यसभा के जितने भी चुने हुए सदस्य हैं, साथ ही साथ सभी राज्यों के विधानसभा, उसके साथ दिल्ली पुडुचेरी की विधानसभा। ओके, अब आप इसमें दिल्ली पुडुचेरी और हो सकता है जम्मू कश्मीर भी ऐड हो जाए, ठीक है। अब आइए अनुच्छेद पचपन, पचपन क्या है? तो निर्वाचन प्रणाली कि किस तरह से राष्ट्रपति की निर्वाचन होती है, तो उसकी भी तीन प्रणाली है, कौन-कौन मैं जल्दी से बता देता हूँ। एक अप्रत्यक्ष निर्वाचन पद्धति, मतलब आप लोग डायरेक्ट वोट नहीं करते हो। दूसरा आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति, और तीसरा एकल संक्रमणीय हस्तांतरणीय मत प्रणाली। ओके, ये सब बहुत ज़्यादा है, उतना आपको जानना नहीं है। चलिए अगला अनुच्छेद छप्पन, इसमें क्या है कि राष्ट्रपति की कार्यकाल कितने साल की होगी, तो ये पाँच साल की है। अगला है अनुच्छेद संतावन, इसमें क्या है पुनर्निर्वाचन, जो राष्ट्रपति का पुनर्निर्वाचन है उसके लिए क्या-क्या योग्यता पात्रता है वो है अनुच्छेद संतावन में। ठीक है दोस्तों, अनुच्छेद अंठावन क्या है आप लोग कमेंट करते चलिएगा साथ में।
अनुच्छेद अंठावन क्या है? कि आप राष्ट्रपति बन सकते हैं, उसका क्या क्या कंडीशन है, उसका एलिजिबिलिटी क्या है, क्राइटेरिया क्या है, ये अनुच्छेद 58 अंठावन का है। ठीक है, अब आपके साथ आते हैं अनुच्छेद 60 में। तो 60 में क्या है, तो ये ध्यान रखिएगा, काफी बार पूछता है 60। तो 60 में स से 60, स से शपथ, मतलब राष्ट्रपति साहब शपथ लेते हैं, ये 60 में लिखा हुआ है। अब शपथ ले लिए, कार्यकाल हो गया, सब कुछ सारी बातें हो गई। अब राष्ट्रपति को यदि हटाना हो तब, तब जस्ट उसके अगले अनुच्छेद में आइए, अनुच्छेद इकसठ, इसी को बोलते हैं राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया। तो राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया के बारे में उल्लेख किसमें है? अनुच्छेद इकसठ में। लेकिन ये काफी जटिल प्रक्रिया है, ओके, ये कभी होता ही नहीं है। ओके, अब आइए अनुच्छेद बहत्तर में, ज्यादा इंपॉर्टेंट जो होगा वो आपको बताया जाएगा। तो अनुच्छेद बहत्तर क्या है? तो राष्ट्रपति को बहुत सारी शक्तियां प्रदान की गई है, जो बहुत सारे क्रिमिनल हैं उनको किस तरह से छूट देना चाहिए या छूट देना या ना देना है, ये उनकी मर्जी, लेकिन ये सारी बातें अनुच्छेद बहत्तर में लिखी हुई है। ओके, अब अनुच्छेद उन्यासी काफी इंपॉर्टेंट है, ये किसमें, इसमें क्या लिखा हुआ है अनुच्छेद उन्यासी में कि राष्ट्रपति जो है संसद का अभिन्न अंग है। ठीक है, अनुच्छेद अस्सी, अनुच्छेद अस्सी क्या है भाई? तो अनुच्छेद अस्सी है कि राज्यसभा में बारह सदस्यों को राष्ट्रपति साहब मनोनीत करते थे, यह अनुच्छेद अस्सी है। ठीक है, अगला अनुच्छेद में आइए, अनुच्छेद पचासी। तो अनुच्छेद पचासी क्या है? राष्ट्रपति साहब पांच वर्ष से पहले ही लोकसभा को भंग कर सकते हैं, ये अनुच्छेद पचासी में लिखा हुआ है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला तो आपको पता ही होगा अनुच्छेद 108 क्या है कि कोई भी बिल पर मतभेद हो गया तो दोनों का संयुक्त बैठक बुलाते हैं, लेकिन उसकी अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। चलिए अब आते हैं अनुच्छेद वन वन वन, एक सौ ग्यारह। तो इसमें क्या है? इसमें है कि राष्ट्रपति साहब धन विधेयक एवं संविधान संशोधन विधेयक को छोड़कर अन्य विधेयकों को संसद के पास पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। ध्यान दीजिएगा, धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक उसको छोड़कर। ओके, अनुच्छेद 123 क्या है? वन टू थ्री, राष्ट्रपति साहब अध्यादेश जारी करेंगे। यदि संसद का सत्र नहीं चल रहा हो और कोई नियम कानून बनाना जरूरी हो तो उसके लिए जो टेम्प्रोरी नियम कानून बनता है ना, उसी को अध्यादेश कहते हैं, और यह अनुच्छेद 123 में है। अगला अनुच्छेद 143, 143 तो आप लोगों का फेवरेट होगा, है, है ना। चलिए उससे हमको लेना देना नहीं है, इससे आप लोग ऐसे ही याद कर सकते हैं। अनुच्छेद 143 क्या है? 143। तो इसमें होता है कि सुप्रीम कोर्ट जो होता है ना, राष्ट्रपति को विचार विमर्श करता है। ठीक है, मतलब कि कानून संबंधी किसी भी विवाद या समस्या पर राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के साथ विचार विमर्श कर सकते हैं। यह है अनुच्छेद एक ठीक है, अब आया अनुच्छेद 331। ये क्या है? काफी इंपॉर्टेंट है, V V I five star mark कीजिएगा। अनुच्छेद 331 जो है काफी इंपॉर्टेंट है, ऐसा इसलिए क्योंकि अभी हाल फिलहाल में इसे खत्म कर दिया गया है।
एक सौ चारवां संविधान संशोधन हुआ 2019 में, और उसमें अनुच्छेद 331 में क्या था कि दो एंग्लो इंडियन को राष्ट्रपति साहब मनोनीत करते हैं लोकसभा में, लेकिन 2019 में जो संशोधन हुआ 104वां संविधान संशोधन, उसमें खत्म कर दिया गया अनुच्छेद 331 को। मतलब कि अगला बार से जब भी चुनाव होगा लोकसभा की तो पूरे पूरे 545 सीटों पर होगी, ऐसे 543 सीटों पर होती थी। ठीक है दोस्तों, अब आइए अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और 360, ये क्या है आपको पता होगा। ये तीनों किससे संबंधित है? तो आपातकाल से संबंधित है। कैसे, मैं बताता हूँ। अनुच्छेद तीन सौ बावन जो है ये राष्ट्रीय आपातकाल से संबंधित है। ठीक है, तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल, तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन और 360 वित्तीय आपात। ओके, तो ये थे हमारे राष्ट्रपति के बारे में सभी महत्वपूर्ण अनुच्छेद। आई होप दोस्तों कि ये काफी पसंद आया होगा आपको। अब आप लोग ताली बजा सकते हो। ओके, चलिए अब हम लोग शुरू करेंगे आज के करंट अफेयर्स को। ओके, ये तो हमारी हो गई ज्ञान की बात है, और दोस्तों ये ज्ञान का सागर है, जितना डूब सको डूब जाओ, जितना लूट सको लूट लो। ओके, तो आइए शुरू करते हैं आज 22 मार्च के करंट अफेयर्स को। Now let's start. पहला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने समर अभियान शुरू किया है? सबसे पहला क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, तो आपको साफ-साफ लिखा हुआ दिख रहा होगा कि झारखंड में शुरू होगा समर अभियान। कौन सा समर अभियान? यह अभियान क्या है? तो दोस्तों झारखंड सरकार कुपोषण से निपटने के लिए एक अभियान शुरू की है जिसका नाम है समर अभियान। क्या? समर अभियान। तो आइए अब एक्स्ट्रा मसाला को देखते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या-क्या खास है आपके लिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन, ग्राम उजाला स्कीम। तो ये मैंने कल ही आपको बताया है। एक आप पीला वाला बल्ब दीजिए, उसके बदले आपको 3 बल्ब मिलेंगे एलईडी, और ये लॉन्च किया गया कहाँ? बिहार आरा में। ओके दोस्तों, अगला, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्राइवेट सेक्टर में 75% नौकरियां आरक्षित की है? सबसे पहले हरियाणा, उसको कॉपी किया झारखंड। ठीक है, हरियाणा और झारखंड। दोस्तों आप लोग कमेंट में उत्तर दिया कीजिए, क्योंकि अभी ये प्रीमियर हो रहा है, आप लोग का उत्तर मैं बाद में चेक कर लूंगा, तो प्लीज आप लोग जरूर उत्तर दीजिए। अगला है कि मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की पहल है? मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना किस भारतीय राज्य की पहल है? तो ये राजस्थान की है। ठीक है, अगला प्रश्न, केंद्रीय मंत्रालय कायाकल्प और शहरी परिवर्तन अमृत, उसको शॉर्ट में बोलते हैं अमृत, के लिए अटल मिशन को कौन सा लागू करता है? तो ये शहरी और विकास मंत्रालय। ठीक है, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा ये अमृत मिशन लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश जिसमें जेंडर बजट पेश करने की घोषणा की गई है? तो ये आंध्र प्रदेश में। कहाँ जेंडर बजट पेश करने की घोषणा कहाँ की गई है? तो आंध्र प्रदेश में। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा पहला प्रश्न। अब आइए दूसरे प्रश्न को देख लेते हैं कि विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? When is world water day celebrated? तो प्रत्येक वर्ष 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, आप मार्क कीजिएगा। और इस वर्ष का थीम क्या है?
Theme of World Water Day 2021, तो वैल्यूइंग वाटर, ठीक है, मतलब पानी की वैल्यू कीजिए आप लोग। दोस्तों पानी की बहुत ही इंपॉर्टेंस है हमारी ज़िंदगी में। कहा जाता है जलेम जीवनम, जल ही जीवन है। प्लीज़ थोड़ा सा भी आप लोग पानी को बचा कर पीजिए, सॉरी बचा कर रखिए, पीजिएगा तो पूरा ही आप लोग बचा कर रखिए, मतलब ऐसे ही वेस्ट ना किया कीजिए। जस्ट इमेजिन, इमेजिन कीजिए उस सिचुएशन को कि राजस्थान में लोग पानी के लिए 10-10 किलोमीटर तक पैदल चले जाते हैं। आपके साथ आप भगवान को thank you कीजिए कि आपके साथ ऐसा नहीं है। ओके, तो प्लीज़ आप लोग पानी को बचाइए, जितना हो सके बचा कर रखिए। ओके, अब ऐसा नहीं है कि हाँ पानी बचाना है तो चलो एक महीना तक नहाए ही ना, धोए ही ना, ऐसा नहीं करना है। पानी को बचाना है जितना हो सके, ठीक है। यूज आप कर सकते हो जितना आपकी यूज के लिए है। तो चलिए, तो ये था हमारा World Water Day, और इसके लिए आप लोग जागरूक होइए, खुद भी जागरूक होइए और दूसरों को भी जागरूक कीजिए। ये सब आप कर सकते हो भाई कि कहीं पर आप लोग देखें नल चालू है, पानी टपक रहा है, बंद कीजिए उसे, आपका ही फायदा होगा कहीं ना कहीं। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा विश्व जल दिवस। अब इससे संबंधित प्रश्नों को देखते हैं कि पृथ्वी की सतह लगभग कितने प्रतिशत जल से भरा हुआ है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये जो हमारी पूरी पृथ्वी है इसका लगभग इकहत्तर प्रतिशत, कितना दोस्तों, इकहत्तर प्रतिशत जल से भरा हुआ है। ठीक है, एक्स्ट्रा मसाले के प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, आप लोग ध्यान देकर सुनिएगा कि विश्व जल दिवस मनाने का पूरे विश्व में उद्देश्य क्या है। पानी की खपत को रोकना, मतलब पानी की बर्बादी को रोकना। ओके, जो ज्यादा बर्बाद हो रहा है, ये इसका उद्देश्य है। अगला है, किस वर्ष आयोजित किए गए पर्यावरण तथा विकास का संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में विश्व जल दिवस पहल की गई थी? तो उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में जो सम्मेलन हुआ था उसमें पहली बार विश्व जल दिवस मनाया गया। कब? उन्नीस सौ बानवे में। ओके दोस्तों, और पूछ रहा है एक और प्रश्न कि विश्व जल दिवस 2020 की थीम क्या था? तो 2020 का थीम था जल और जलवायु परिवर्तन। और इस वर्ष का थीम मैंने अभी आपको बताया क्या है, वैल्यूइंग वाटर। ठीक है, मतलब पानी की वैल्यू को समझना। ओके दोस्तों, तो ये था हमारा दूसरा प्रश्न। अब आइए अगले प्रश्न को देखते हैं कि Catch the Rain नामक अभियान किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। देखिए आपको प्रश्न से ही स्पष्ट है, Catch the Rain मतलब वर्षा को पकड़िए, मतलब जो वर्षा की बूंदें होती है, जो वर्षा से पानी इकट्ठा होता है, उसको आप लोग जमा कीजिए और उसको यूज में लाइए। ये होता है Catch the Rain. क्योंकि दोस्तों जो वर्षा का पानी होता है, यदि आप लोग उसे यूज नहीं कर पाए तो वो नालियों के माध्यम से होते हुए जाकर नदी या नालों में मिल जाती है। ओके, तो ये पानी फिर बर्बाद ही हो जाता है। तो ऐसा क्यों नहीं हम लोग घर पर ही छत पर इसको रोक कर इसका ज़्यादा से ज़्यादा यूज कर ले। तो यही है Catch the Rain. और ये किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो जल शक्ति मंत्रालय। किसके द्वारा दोस्तों? जल शक्ति मंत्रालय। ओके, अब आइए एक्स्ट्रा मसाला की ओर हम लोग रुख करते हैं कि जल शक्ति मंत्रालय का गठन कब हुआ। तो मोदी जी का जब दूसरा कार्यकाल शुरू हुआ कब? 2019 में। वाह, 2019 में जल शक्ति मंत्रालय का गठन हुआ है दोस्तों। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। और अगला तो और ज्यादा महत्वपूर्ण है कि केंद्रीय जल मंत्री कौन है। पहली बार जल शक्ति मंत्रालय का गठन हुआ तो पहली बार ये मंत्री भी बनाए गए और इनका नाम है गजेंद्र सिंह शेखावत। नाम याद रखिएगा दोस्तों, क्या है? गजेंद्र सिंह शेखावत। ठीक है दोस्तों, अगला पवित्र नदी गंगा को स्वच्छ बनाने के लिए कौन सी परियोजना की शुरुआत की गई है? तो ये तो सब लोगों को पता होगा, नमामि गंगे परियोजना। कौन सा? नमामि गंगे परियोजना। कब लॉन्च किया गया था दोस्तों, बताइए आप लोग? तो 2014 में। ठीक है, चलिए अगला है प्रश्न की मेघा पाटेकर का संबंध किससे है? तो इनके बारे में भी आप लोगों को जानना चाहिए। एक आंदोलन चला था कुछ वर्ष पहले जिसका नाम था नर्मदा बचाओ आंदोलन, और नर्मदा बचाओ आंदोलन के संस्थापक के रूप में मेघा पाटेकर को जाना जाता है। तो मेघा पाटेकर का संबंध किससे है? नदियों के संरक्षण से, खासकर नर्मदा बचाओ आंदोलन से। ओके दोस्तों, तो अब हम लोग अगले प्रश्न को देख लेते हैं कि हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार सशस्त्र सेना के मामले में भारत कितने नंबर पर है? आर्म्ड फोर्स के मामले में भारत जो है कितने नंबर पर है? तो भारत दोस्तों चौथे नंबर पर है। चौथे नंबर पर हमसे सबसे, हम सबसे ज़्यादा शक्तिशाली हैं, मजबूत हैं। पहला पर कौन है दोस्तों? नोट कीजिएगा, पहला पर चाइना है। कौन? पहला पर चीन है। दूसरा पर कौन है दोस्तों? अमेरिका भाई साहब है। कौन? अमेरिका। तीसरा पर कौन है? तीसरा पर रूस वाले अंकल हैं। कौन? रूस वाले। और चौथा नंबर पर कौन है? चौथा नंबर पर अपना भारत है। ओके दोस्तों, किसके मामले में? सशस्त्र सेना के मामले में। तो कौन सा स्थान हमें मिला है? चतुर्थ। अब आइए कुछ बात जानते हैं हम लोग एक्स्ट्रा मसाला में कि हाल ही में एरो इंडिया के तेरहवें संस्करण का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो एरो इंडिया का तेरहवां संस्करण मतलब 2021 में जो ये एरो इंडिया हुआ वो कहाँ हुआ? कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु। जगह का नाम भी मैं बता देता हूँ, येलाहंका में। ओके, येलाहंका में। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है वायुसेना के सेनाध्यक्ष कौन है? अब ये सारे प्रश्नों का जवाब यदि आप लोग नहीं दीजिएगा तो बहुत दुख की बात है दोस्तों। इन सारे प्रश्नों का जवाब तो आपको आना ही चाहिए। तो वायुसेना के अध्यक्ष कौन है अभी? आर एस भदौरिया। कौन? राकेश कुमार सिंह भदौरिया। अगला है नौसेना अध्यक्ष, ये कौन है? करमबीर सिंह। कौन? करमबीर सिंह। और थल सेना अध्यक्ष कौन है दोस्तों? बताइए आप लोग, बताइए। मनोज मुकुंद नरवणे, एम एम नरवणे। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, दो तीन बार प्रश्न पूछा गया है और आगे भी पूछा जाएगा कि भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन बने हैं। इस प्रश्न के बारे में मैंने कल भी आपको बताया था कि पहले सीडीएस कौन बने हैं? बिपिन रावत साहब, फोर स्टार वाले हैं। ठीक है, बिपिन रावत साहब। अगला, भारत के पहले सैन्य संचालक कौन थे? तो भारत के सैन्य संचालक मतलब डीजीएमओ कौन थे बताइए आप लोग? नहीं, मैं ही बताता हूँ, परमजीत सिंह। कौन? परमजीत सिंह। ओके दोस्तों, एक छोटी सी बात और आप लोग जानिए, कल नहीं परसों आपको पता है तैतालीस हजार से ज़्यादा केसेज आए हैं कोरोना वायरस के, जो सेकेंड जो इसका स्पाइक है उसके। तो दोस्तों प्लीज़, हो सकता है होली के साथ साथ एक दो महीने के लिए फिर से लॉकडाउन आ जाए। ओके, ऐसा हो सकता है, चांसेस बहुत कम है, लेकिन ये हो सकता है। आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश में अब संडे के संडे कर्फ्यू टाइप का लग गया है कि आप लोग बाहर नहीं निकल सकते हैं। क्यों किया जा रहा है ऐसा समझ रहे हो आप लोग? आपकी जान को बचाने के लिए।
आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये भी चल रहा होगा कि पहले तो पूरे इंडिया में कोरोना वैक्सीन मिला नहीं, पूरे कंट्री को, पूरे विदेश को बांटने में लग गए आप लोग। तो दोस्तों वो सब हमारी एक अलग कूटनीति है जो बाद में अच्छी लगेगी आप लोगों को, ठीक है। और वैसे कोरोना वैक्सीन बहुत तेज़ी से बन रहा है, सबके पास पहुंच जाएगा। पहले बुजुर्ग को सेफ होने दीजिए, उसके बाद आप लोगों को भी मिल जाएगा, ठीक है। बस आप लोग थोड़ा सा अपने से सतर्क रहिए, सुरक्षित रहिए, ओके। चलिए अब अगले प्रश्न को देख लेते हैं कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा पहले औपचारिक स्वदेशी भाषा और नॉलेज सिस्टम स्कूल का उद्घाटन किया गया। मिला जुला के प्रश्न ये है कि कौन से नॉर्थ ईस्ट के राज्य में पहले स्वदेशी भाषा सिस्टम का उद्घाटन किया गया, मतलब वहाँ का जो भाषा है उस पर स्कूल का उद्घाटन किया गया है। तो कहाँ? अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री साहब आपको दिख रहे होंगे पेमा खांडू, उनके द्वारा। ओके, आइए एक्स्ट्रा मसाला में अरुणाचल प्रदेश के बारे में बहुत सारी बातों को जानेंगे और काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सारे प्रश्न और बार बार पूछे जाएंगे क्योंकि नॉर्थ ईस्ट अभी काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है। ओके, नॉर्थ ईस्ट काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है, ठीक है। तो आइए सबसे पहले प्रश्न को देखते हैं। Paradise of the botanist, paradise of the botanist किस राज्य को कहा जाता है? वनस्पति विज्ञानियों का स्वर्ग, अरुणाचल प्रदेश को। तवांग बौद्ध मठ कहाँ स्थित है? यह भी अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। और इसकी खासियत बताऊं दोस्तों, यह विश्व में दूसरा सबसे ज़्यादा बड़ा बौद्ध मठ है, ठीक है। पहला कौन है? चाइना में है। ओके, तो तवांग बौद्ध मठ कहाँ स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में। अगला प्रश्न, ऑर्किड स्टेट ऑफ इंडिया किसे बोला जाता है? अरुणाचल प्रदेश को। ओके, नोट कीजिएगा आप लोग। नामदाफा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नोट कीजिएगा आप लोग, अरुणाचल प्रदेश में। इसके साथ साथ एक और नेशनल पार्क माउलिंग, कौन? माउलिंग किस कहाँ स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में। तो नामदाफा नेशनल पार्क और माउलिंग नेशनल पार्क दोनों अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अगला नोट कीजिएगा, काफ़ी बार पूछता है कि अपतानी जनजाति किस राज्य से संबंधित है? अपतानी जनजाति किस राज्य से संबंधित है दोस्तों? तो इसका भी उत्तर होगा अरुणाचल प्रदेश। तो मिला जुला कर जितने प्रश्न इधर दिए हुए हैं सबका उत्तर क्या है? अरुणाचल प्रदेश। ओके, अब अगले प्रश्न को देख लेते हैं दोस्तों कि हाल ही में किस देश में 900 वर्षों में पहली बार ज्वालामुखी का उद्भव हुआ है? मतलब ज्वालामुखी तो वहाँ पहले से था ही, उसमें पहली बार विस्फोट हुआ। कितने सालों में? एक दो सालों में नहीं, 900 वर्षों में। ओके, आइए जानते हैं किस देश में। तो आइसलैंड में। नाम से लग रहा है कि काफ़ी ठंडा प्रदेश है, तो जी हाँ, काफ़ी ठंडा प्रदेश है। और इसकी राजधानी है रिकजैविक। कहाँ है? रिकजैविक। और वो जो है दुनिया की सबसे उत्तरतम राजधानी है, दुनिया की सबसे नॉर्थ ईस्ट राजधानी है। ओके, सबसे ज़्यादा उत्तर में स्थित है। एक बात और, ये जो आइसलैंड है ये किस कंटिनेंट में आपको दिखेगा? तो दिखेगा नॉर्थ अमेरिका कंटिनेंट में, लेकिन इस पर कब्जा है यूरोप में स्थित डेनमार्क का। ओके, तो आइए अब जानते हैं आइसलैंड की राजधानी रिकजैविक के पास ही ये ज्वालामुखी था, ठीक है, और इसमें विस्फोट उत्पन्न हुआ है। ओके दोस्तों, वैसे रिकजैविक बहुत ज़्यादा ठंडा प्रदेश है, वहाँ ज़्यादा लोग रहते नहीं हैं, तो किसी को ज़्यादा कुछ क्षति नहीं हुआ। अब आइए हम लोग जानते हैं कुछ धधकती हुई ज्वालामुखी के बारे में, जो इधर हाल फिलहाल में काफ़ी न्यूज में रही है और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है। ये सारी ज्वालामुखी और इससे संबंधित देश, तो आपको सब याद रखना है। ओके, आइए पहले प्रश्न को देख लेते हैं। दक्षिण एशिया का एकमात्र एक्टिव ज्वालामुखी, तो दक्षिण एशिया का एकमात्र एक्टिव ज्वालामुखी कौन है? अपने भारत के पास ही है, बैरन, बैरन ज्वालामुखी, बैरन आइलैंड जिसे आप लोग बोलते हो, बैरन, ठीक है, तो बैरन। ओके, चलिए अगला है कि माउंट मेरापी ज्वालामुखी कहाँ स्थित है दोस्तों? तो ये माउंट मेरापी ज्वालामुखी जो है ना इंडोनेशिया में है और अभी हाल फिलहाल में इसमें भी विस्फोट हुआ था। अगला है माउंट सिनाबुंग ज्वालामुखी कहाँ है? तो मेरापी और सिनाबुंग दोनों इंडोनेशिया का ही है। अगला है कि सांगे ज्वालामुखी, यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि सांगे ज्वालामुखी में भी अभी काफ़ी ज़्यादा धुएं का गुबार निकला था, तो ये भी किस देश में स्थित है? इंडोनेशिया? नहीं नहीं नहीं, इक्वाडोर में। कहाँ? इक्वाडोर में। ओके, अगला है किलाउआ ज्वालामुखी, कौन सा? किलाउआ ज्वालामुखी, ये कहाँ स्थित है? तो ये हवाईयन आइलैंड पर है। और हवाईयन आइलैंड कहाँ है? पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर में है। हवाईयन आइलैंड को प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है और इस पर कब्जा किस देश का है दोस्तों? तो अमेरिका का। ओके दोस्तों, इतनी सारी बात आई होप कि आप लोग याद रखेंगे। अब हम लोग अगले प्रश्न को देख लेते हैं, ठीक है, आइए अगले प्रश्न को देखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ आईएसएसएफ, तो शूटिंग का अभी वर्ल्ड कप चल रहा है दोस्तों। ओके, शूटिंग वर्ल्ड कप 2021 के 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में भारत को पहला गोल्ड मेडल दिलाया किसने? यही आपसे प्रश्न पूछ रहा है। तो ये यशस्विनी देसवाल जी है। कौन? यशस्विनी देसवाल जी, ये भी शूटर ही है। और आपको एक बात पता होगा इनके बारे में, अच्छा मैं आगे बताता हूँ। तो ये अभी हाल फिलहाल में जो अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी का विश्व कप चल रहा है, इंडिया में ही चल रहा है। ओके, तो इसमें 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में भारत को पहला गोल्ड मेडल जिताया है, ठीक है, किस किन्होंने? यशस्विनी देसवाल जी ने। आइए इनके बारे में कुछ बातें जानते हैं और एक्स्ट्रा मसाला में और कुछ बातें जानेंगे हम लोग कि भारत की पहली महिला ओलंपिक पदक विजेता कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, मार्क कीजिएगा, भी भी आई। भारत की पहली महिला ओलंपिक पदक विजेता कर्णम मल्लेश्वरी, आप लोगों में से बहुत सारे लोग जानते भी होंगे, कौन? कर्णम मल्लेश्वरी, ठीक है। अगला 2019 में आईएसएसएफ वर्ल्ड कप जो रियो डी जेनेरियो में हुआ था, उसमें यशस्विनी देसवाल जी ने कौन सी मेडल जीती थी? तो उसमें यशस्विनी देसवाल जी ने गोल्ड जीता था। और ये बात भी बता दूं, उसमें इंडिया टॉप पर था। जो रियो डी जेनेरियो पिछले बार जो हुआ था वर्ल्ड कप शूटिंग का, उसमें इंडिया टॉप पर था सबसे ज़्यादा मेडल के साथ। आइए अगला है, अभिनव बिंद्रा कितने मीटर एयर राइफल स्पर्धा में भारत के एक प्रमुख निशानेबाज हैं? तो 10 मीटर।
और आप लोग जब जब अभिनव बिंद्रा का नाम आएगा आप लोगों को 2008 का ओलंपिक याद आएगा, 2008 का बीजिंग ओलंपिक जिसमें इन्होंने गोल्ड जीता था और भारत के लिए गोल्ड का जो संकट था, सूखा था, उसको खत्म किया था। ओके, कौन? अभिनव बिंद्रा साहब, 10 मीटर एयर पिस्टल में। ओके दोस्तों, ध्यान रहेगा ना? हाँ, याद रखिएगा। अगला, ओलंपिक खेलों की व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन थे? ले, अभी तो मैं चर्चा कर रहा था अभिनव बिंद्रा के बारे में, तो इसका उत्तर भी है अभिनव बिंद्रा। अगला प्रश्न कि लंदन ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाले भारत के पहले शूटर कौन थे? ये प्रश्न मेरे लिए नहीं है, ये प्रश्न आपके लिए है। इस प्रश्न का उत्तर मैं आप में से बहुत सारे लोगों से चाहूंगा। ओके, यदि आप लोग मुझसे खुश हैं, सेटिस्फाइड हैं तो ठीक है दोस्तों। अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों कि विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? World Forestry Day कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। एक सूचना दोस्तों, यदि पर्यावरण से संबंधित सारे महत्वपूर्ण दिवस के बारे में आपको जानना है तो आई बटन में आपके लिए उस वीडियो का लिंक दे दिया गया है, आप लोग जाकर उसे देख सकते हो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके दोस्तों, और देखिए इधर आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा, जब तक पेड़ पौधे और वन है तब तक ही धरती पर जीवन है। काफ़ी सही है ना, पेड़ पौधे होंगे ना ऑक्सीजन होगा, ना हम होंगे और ना आप होंगे। ओके, तो प्लीज़ पेड़ पौधों की भी सुरक्षा किया कीजिए। जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं सभी की सुरक्षा करना आपका धर्म है। ओके, चलिए, तो 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष का थीम क्या था इसके लिए? तो a path to recovery and wellbeing, forest restoration, a path to recovery and wellbeing. ठीक है दोस्तों, सीवी कल्चर किससे संबंधित है? प्रश्न पूछ देता है, सीवी कल्चर किससे संबंधित है? तो वो जंगल से, फॉरेस्ट से संबंधित है। ओके, अगला प्रश्न है कि भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो जो राजा हिंदुस्तानी फिल्म था उसका शूटिंग कहाँ हुआ था? उत्तराखंड में, रानीखेत में। तो वहीं पहली बार भारत में वन चिकित्सा केंद्र का फॉरेस्ट हीलिंग सेंटर का उद्घाटन किया गया है। ठीक है दोस्तों, forest research centre, forest research centre कहाँ है? केंद्रीय वन अनुसंधान केंद्र कहाँ है? उत्तराखंड में। कहाँ है? उत्तराखंड के देहरादून में। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न है कि forest man of India, forest man of India के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, याद रखिएगा। उनका नाम है जादव पाचेंग। क्या? जादव पाचेंग जी। ठीक है, जादव पाचेंग। ओके, अगला प्रश्न है कि ओडिशा वन अधिकारी संयुक्त राष्ट्र के 2020 एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय। प्रश्न है कि 2020 में एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ओडिशा की है, उनका नाम है सस्मिता लेंका। क्या? सस्मिता लेंका। तो ये सारे प्रश्न आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो प्लीज आप लोग इसे कॉपी पर नोट डाउन कर लीजिए, और यदि नोट डाउन नहीं करना चाहते हैं तो वेट कीजिएगा, पीडीएफ मिल जाएगा आपको। कहाँ?
इधर इस चैनल पर। ओके, तो आप लोग जाकर ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही साथ दोस्तों आज 12 बजे इसका क्विज भी होगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। ओके, उसका भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। साथ ही साथ आप लोग इंग्लिश का क्विज भी डेली दे सकते हैं, उसका भी नीचे ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। ओके दोस्तों, और हमारे वेबसाइट पर भी आप लोग ट्रैवल करके बहुत सारी जानकारियाँ प्राप्त कर ले सकते हैं। ओके, अब आइए question of the last day में वैसा प्रश्न जो आपसे कल पूछा गया था और आप में से मात्र एक दो लोगों ने उसका जवाब दिया था। प्रश्न है कि द मीडिया फाउंडेशन के द्वारा चमेली देवी पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? और इस प्रश्न का उत्तर प्रभात जी के द्वारा काफ़ी बेहतरीन तरीके से दिया गया और उनका नाम है जिन्हें दिया गया है नीतू सिंह। क्या? नीतू सिंह। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी याद रखिएगा। ये नहीं कि अंजना ओम कश्यप में आप लोग और श्वेता सिंह तरफ बह जाइएगा, ऐसा नहीं है। इस प्रश्न का उत्तर क्या है? नीतू सिंह। अब फाइनली एक बार फिर से आप लोगों के लिए प्रश्न है जिसका जवाब देखते हैं आप में से कितने लोग दे पाते हैं कि प्रेस सूचना ब्यूरो पीआईबी के प्रधान महानिदेशक का पदभार निम्न से किसने संभाल लिया है? Who among the following has taken over the charge of principal director general of press information bureau? उत्तर आपको कहां से देना है? कहीं से ही दीजिए, लेकिन उत्तर इन चारों ऑप्शन में ही से होना चाहिए। ओके, चाहे फिर आप गूगल करो या फिर जो करना है करो, कैसे भी करो, लेकिन उत्तर मुझे चाहिए। ओके दोस्तों, तो आपके उत्तर के इंतजार में मैं शिवम आपसे अगले दिन अगले वीडियो में मिलूंगा। देखता हूं कि आप में से कितने लोगों का कमेंट आता है। ओके, तो आई होप कि आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, सेशन पसंद आया होगा, तो पसंद करने का बटन दबाते चलें। कोई चैनल पर नए हैं, इच्छा है कि भाई मेहनत कर रहा है, तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ऐसा कोई हमारी तरफ से प्रेशर नहीं है। ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ अगले दिन। जय हिंद, शिवम साइनिंग ऑफ।